एक बार की बात है, एक खूबसूरत जंगल में Tommy नाम का एक छोटा कछुआ रहता था। Tommy बहुत बुद्धिमान था और उसके चेहरे पर हमेशा प्रसन्न मुस्कान रहती थी। उसे जंगल घूमना और नए दोस्तों से मिलना बहुत पसंद था। एक धूप वाले दिन जब Tommy नदी के पास टहल रहा था, उसने जानवरों के एक समूह को एक पेड़ के पास इकट्ठा होते देखा। उत्सुकतावश उसने करीब जाकर देखने का फैसला किया कि क्या हो रहा था। उसे आश्चर्य हुआ जब उसने अपने दोस्तों Sammy the squirrel, Benny the bunny और डैनी द डियर को चिंतित देखा। क्या बात है मेरे प्यारे दोस्तों? Tommy ने चिंता से पूछा। सैमी गिलहरी बोली, Tommy, कल रात एक भयानक तूफान से हमारे घर नष्ट हो गए। हमारे पास जाने के लिए कहीं नहीं है और खाने के लिए कोई भोजन नहीं है। Tommy ने एक पल के लिए सोचा और कहा, चिंता मत करो मेरे दोस्तों, मेरे पास एक विचार है। आइए हम सब मिलकर एक नया घर बनाएं जहां हम सभी सुरक्षित और खुशी से रह सकें। Tommy के सुझाव से उत्साहित होकर जानवर तुरंत मदद के लिए तैयार हो गए। उन्होंने मजबूत सामग्रियों के लिए जंगल की खोज की और एक शानदार वृक्षगृह का निर्माण करने के लिए अपने अद्वितीय कौशल का उपयोग किया। सैमी ने शाखाएं और पत्तियां इकट्ठी की, बेनी ने फर्श के लिए नरम घास ढूंढने के लिए इधर-उधर छलांग लगाई और डैनी ने संरचना को सुरक्षित करने के लिए अपने मजबूत सींगों का उपयोग किया। दिन हफ्तों में बदल गए और जानवरों ने अथक परिश्रम किया, प्रत्येक ने अपना सर्वश्रेष्ठ योगदान दिया। अंततः treehouse पूरा हो गया और यह अब तक का सबसे अद्भुत घर था जिसे उन्होंने कभी देखा था। वे सभी खुशी-खुशी चले आए, इससे मिली गर्मी और सुरक्षा का आनंद ले रहे थे। एक दिन जब वे अपने आरामदायक treehouse में एक साथ बैठे थे, सैमी ने कहा, Tommy, इतने बुद्धिमान होने और इस शानदार विचार के साथ आने के लिए धन्यवाद। हम सभी आपको हमारे दोस्त के रूप में पाकर बहुत आभारी हैं। Tommy ने गर्मजोशी से मुस्कुराते हुए जवाब दिया, याद रखें मेरे दोस्तों, ये सिर्फ मैं ही नहीं था जिसने इसे संभव बनाया। आप में से प्रत्येक ने हमारे नए घर के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। साथ में हमने कुछ महान हासिल किया। जानवरों को Tommy की बातों में सच्चाई का एहसास हुआ। उन्होंने सीखा कि टीम वर्क, सहयोग और एक दूसरे की मदद करने की इच्छा से उल्लेखनीय उपलब्धियां हासिल की जा सकती हैं। उस दिन के बाद से Tommy, सैमी, बेनी और डैनी सबसे अच्छे दोस्त बन गए। उन्होंने अपनी खुशियां, दुख और यहाँ तक कि जंगल में मिलने वाला भोजन भी साझा किया। वे सद्भाव से एक साथ रहते थे, एकता के महत्व को हमेशा याद रखते थे और व्यापक भलाई के लिए मिलकर काम करते थे।